खबर उत्तरप्रदेस के स्रावस्ति जनपत के सिर्सिया इलाके से है जहां पर एक दुखत खबर सामने आई है करंड की चपेट में आकर इवक की मौत का मामला प्रकास में आया है High Voltage करंड की चपेट में आकर इवक की हुई मौत परिजनों में मच गया कोहराम सेसिया थानाचेत अंतरगत सुनबरसा निवासी संजे कुमार उम्र बीस बस पुत अमलाल पडोसी गाउ महासमरा में एक साधी समारों में टेंट लगाने गया हुआ था जहां हाई बोल्टेज करंट की चपेट में आ जाने से इवक गंभी रूप से छुलस गया आनन फानन उसे एक सावस्ती जन्पत के जिला चिकित साले भीनगा पहुंचाया गया जहां पर डाक्टर ने उसे मित घोसित कर दिया सूचना पर पहुंची पुलिस ने सो का पंचनामा भरकर पोस्मार्टम के लिए भेद दिया है वहीं घटना को लेकर परिजनों में कोहरा म मचा हुआ है सावस्ती जन्पत के सिस्या इलाके की एक खबर है जहां पर बीस बर्स ये इवक करन्ट की चफेट में आकर चुलस गया जिसे जिला अस्पताल पहुंचाया गया तो डाक्टरों ने मित घोसित कर दिया कि तंटबा मेरे यक्षिर से लग कया आया घर का हमा लड़का हुआ एक जबाद बलकारे सम्मारे कपड़ा चाटे वत्ते जानन भाईयक हमना आज जानन के मेरे भाईयक बलाई लग कई गया करंट लाग गया दोसरे खातिल लाग पोचाय देने अपना भाग घर माग सिर्सिया इलाके कईपूरा मामला जहां पर बीस बरसिये वक्त टेंट लगाते वक्त करंट की चफेट में आ गया जिसके बाद आनन ठानन उसे जिला अस्पताल पहुंचाया गया जहां पर डाक्टों ने मिर्त घोसित कर दिया जिसके चलते परिवार में कोहराम पसर गया स सावस्ती जन्पत के सिर्सिया इलाके का पूरा मामला है जहां पर यह घटा सामने आई आनन फारन उसे जिला चिकित साले पहुंचाया गया था परंत जिंदगी जंग की जंग इवक्त हार गया प्रतनिधी इंदर महुरिया नाम है हमको करीब दो बजए गाउं के बिक्ति फोन किये कि आपकी यहां लहरी के भाई का मौत हो गया है करंट 11000 वल्टेज लगी है महा सेमरा में टेंट लगा था ओमकार बर्मा का टेंट लगा था और वहां पे काम कर रहा था तो उनके मां एक घंटे आधा घंटे के अंदर हम अपने घाउं से वहां जब पहुंचे हैं तो लड़के की हालत बिल्कुल गंभीर थी जू नहीं था लेकिन हम लोग का जू नहीं माना जिसका टेंट लगा था वो भी नहीं आये कि लोग लेके अस्पिताल भाग जाएं उसके बाद हम मुहां से महीजिक से बेओस्ता करवा कि हम यहां जिला पर लेके आएं तो यहां पर जिला पर आएज णीजिक के बताएं खतम हो जवाएँ बुले देर हो गया तरशा कहा पर तेंट लगा रहे थी यह दल्याओ में वालए हैं अचắt एब गजा रहने कि आ Console झाल